हलो, 14th February को worldwide Valentine's Day मनाया जाता है उस दिन हर एक लोग अपने अपने लब्ड वन्स के लिए flowers है, gifts है या कुछ न कुछ लेके जाते हैं ताकि उनकी लब्ड वन्स खुश हो और उन्हें I love you कह सके सबसे पहले important है अपने आपको लफ करना लेकिन हमारे culture में इसे selfishness कहते है तो चलिए, आज हम अपने आपको लफ करने के लिए तरीके सीखते हैं सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि जैसे हम plane में बैठते हैं तो हमें कहा जाता है कि अगर oxygen कम हो जाए तो आप अपने आप पर mask पहले लगाए तो अगर हवा खतम हो जाएगी और आप air अब breathe नहीं कर सकोगे तो आप किसी को भी मदद नहीं कर सकोगे अपने आपको भी नहीं तो अपने आपको सबसे पहले सुरक्षित रखना प्यार करना सबसे ज्यादा important है तो हम यह किस तरह से कर सकते हैं तो मैं आज आपको थोड़े टिप्स दोंगे नमबर वन रोज अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालिए जो भी चीज़े आपको जो पसंद है वो आप कीजिए जिससे आपको खुशी मिले किसी किसी को meditation से खुशी मिलती है किसी किसी को nature में रहने से खुशी मिलती है किसी किसी को massage लेने में खुशी मिलती है किसी को book पढ़ने में खुशी मिलती है आपको जो भी चीज में खुशी मिले आप वो चीज कीजिए Secondly, अगर आपको लगता है कि आपको कोई चीज रोक रही है खुश होने में और आपको पता है हमने पहले भी बात की है कि जो भी हम दिमाग में सोचते है वो हमारी बॉडी में हमें फील होता है तो मैं क्या करती हूँ हमेशा जब भी मुझे हेवीनेस फील होता है या बाडी में या माइंड में या मेरे हार्ट में तो मैं एक पेपर लेती हूँ और उसमें लेक लेती हूँ कि I let go of और जो भी मेरे दिमाग में आता है चलो let go of all the pain, let go of anger, इसके तरफ मुझे गुसा है तो मैं let go करती हूँ जो भी आपके दिमाग में आए आप वो लेक लीजिए और फिर उसको जला दीजिए और फेक दीजिए और आप अगर ये करेंगे एक्सपेरिमेंट तो आपको पता चलेगा जिसे मैंने experience किया है बहुत ही lightness बोडी में, माइंड में और हाट में तो आप ये चीजिए क्योंकि अगर kettle के अंदर चाई होगी तो चाई पोर करेंगे काफी होगी तो काफी पोर करेंगे लेकिन अगर गुसा होगा तो हम गुसा पोर करेंगे और अगर depression होगा तो हम वो पोर करेंगे के लिए ताकि आप दूसरों को भी लब पाढ़ सके हैपी वालन्साइन डे टू आल अफ उस बाई चीर्स टो वेलनेस